तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? मैं हूं विवेक सिंह और दोस्तों TECHNO VEXER के एक और वीडियो में आपका स्वागत है। जून का महीना शुरू हो गया है एंड डिफरेंट बजट के स्मार्टफोन्स की लिस्ट जो 5 सबसे बेस्ट होते हैं उनकी सीरीज भी चालू हो गई है। 20,000 वाला और 15,000 वाला मैं ऑलरेडी बना चुका हूं, अगर आपने नहीं देखा तो जाके जरूर देखिए। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं 5 ऐसे स्मार्टफोन जो 10,000 के रेंज में सबसे बेस्ट हैं जून के महीने में 2021 में। सुबह क्वेश्चन आंसर वाला वीडियो आया था, नहीं देखा तो जाके देखिए। आपका कोई क्वेश्चन हो देखिए, उसमें शायद आंसर किया हो मैंने आपके क्वेश्चन से रिलेटेड कुछ भी। चलिए, पसंद आया कमेंट शेयर कर देना। चलते सीधे 5 स्मार्टफोन की तरफ जो जून में 10,000 की बजट में सबसे बेस्ट हैं। Let's get started. Content अगर पसंद आया तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना और साइड में देखो बेल का आइकन है ना, उस पर क्लिक करके ऑल को क्लिक कर देना ताकि मेरे नोटिफिकेशंस वीडियोस के आपको मिलते रहे। और इंस्टाग्राम पे भी आ सकते हो, कोई क्वेश्चन है कोई क्वेरी है आके पूछ लो इंस्टाग्राम पे, सबको आंसर्स मिलते हैं, आपको भी मिल जाएंगे। वैसे तो काफी स्मार्टफोन है जो 10,000 में आपको अच्छे स्पेसिफिकेशन देते हैं, लेकिन उनमें से 5 चुनना काफी मुश्किल का काम होता है। तो मेरे हिसाब से जो 5 हैं उनकी लिस्ट मैंने बनाई है। पांचवें से पहले की तरफ जाएंगे। लास्ट में मैं कुछ ऐसे भी स्मार्टफोन बता दूंगा जो बच गए हैं या थोड़ा सा और ऐड करके आपको मिल जाते हैं। सबकी बातें करेंगे। चलते हैं एक्चुअल लिस्ट की तरफ। पांचवें नंबर पे सैमसंग के दो फोन्स हैं, सैमसंग M12 और सैमसंग F12। दोनों अमेजॉन और फ्लिपकार्ट पे मिलते हैं और प्राइसिंग 10,500 रुपए है। नॉर्मल डे सेल में आपको ना ये 10,000 के आसपास की प्राइस में मिल जाते हैं। आपको अगर सैमसंग का ब्रांड वैल्यू वाला स्मार्टफोन चाहिए वन UI के साथ तो आप इनकी तरफ देख सकते हो। स्पेसिफिकेशन की अगर बात करोगे तो इसमें 6.5 इंच का HD+ का डिस्प्ले आता है वाटर ड्रॉप नॉच के साथ। रियर साइड पे पॉलीकार्बोनेट है। इसके डिस्प्ले में आपको 90 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट का सपोर्ट मिलता है। इसके बाद बात करोगे तो इसमें एक्सिनोस का 850 का चिपसेट आता है, ठीक ठाक डिसेंट परफॉर्मेंस दे देता है। वन UI core के ऊपर आता है जो कि एंड्रॉइड 11 के ऊपर बेस्ड है। 48 मेगापिक्सल का ट्रिपल कैमरा का सेटअप है, 48 मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा का सेटअप है, 8 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा है, 6000 mAh की बैटरी है, 15 वाट का चार्जर है। इसके साथ साथ आपको साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर आता है और डेडिकेटेड स्लॉट आता है। 10,500 रुपए में आता है। नॉर्मल डेज में 10,000 में मिल जाता है, 4 GB 64 GB। Samsung F12 और सैमसंग M12 दोनों आते हैं मेरे लिस्ट में पांचवें नंबर पे। बात करते हैं चौथे नंबर पे। चौथे नंबर पे आता है इन्फिनिक्स का Hot 10s, अभी अभी लॉन्च हुआ है रिसेंट में ही, 10,000 में 4 GB 64 GB Flipkart में मिलता है। स्पेसिफिकेशन की बात करोगे तो 6.8 इंच का बड़ा डिस्प्ले है, HD+ का आता है। इसके डिस्प्ले में आपको 90 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट का सपोर्ट मिलता है। देखने में स्मार्टफोन अच्छा लगता है। इसके बाद चिपसेट की बात करोगे तो इसमें मीडियाटेक का G85 का चिपसेट है, तो परफॉर्मेंस में भी आपको कोई इशू नहीं आएगा। रियर साइड पे पॉलीकार्बोनेट है और इन्फिनिक्स का XOS 7.6 है, उसके ऊपर आता है जो कि एंड्रॉइड 11 के ऊपर बेस्ड है, तो ब्लूटूथ भी थोड़ी रहते हैं बट डिलीट कर पाओगे। चलिए इसके बाद कैमरा की बात करोगे तो रियर साइड पे ट्रिपल कैमरा है, 48 + 2 + 1 AI का सेंसर है। फ्रंट में 8 मेगापिक्सल का सेंसर आता है, 6000 mAh की बैटरी है, 18 वाट के चार्जर का सपोर्ट है। रियर साइड पे फिंगरप्रिंट स्कैनर है और डेडिकेटेड कार्ड स्लॉट आता है। 10,000 में 4 GB 64 GB Infinix Hot 10s एक अच्छी डील है फ्लिपकार्ट पे, मेरे लिस्ट में आता है ये चौथे नंबर पे।
बात करते हैं तीसरे नंबर की। तीसरे नंबर पे Realme के दो फोन्स थे, Realme Narzo 20 और Realme Narzo 30A। दोनों की लड़ाई में मुझे Realme Narzo 20 ज्यादा बेटर लगा, प्राइस भी ज्यादा है लेकिन ऑब्वियसली 10,000 के नीचे आता है। 4 GB 64 GB 6.52 inch का डिस्प्ले है, HD+ का, वाटर ड्रॉप नॉच के साथ आता है, अच्छी चीज है। इसके साथ MediaTek का G85 का चिपसेट मिल जाता है तो परफॉर्मेंस भी आपको अच्छा खासा मिल जाएगा, परफॉर्मेंस में कोई इशू नहीं आएगा। इसके बाद बात करोगे तो Realme UI के ऊपर आता है जो कि Android 11 के ऊपर बेस्ड है। चलिए ये भी अच्छी चीज है, यानी परफॉर्मेंस में ज्यादा कोई इश्यूज नहीं आएंगे। 48 + 8 + 2 मेगापिक्सल का ट्रिपल कैमरा है रियर साइड पे, 8 मेगापिक्सल का फ्रंट में है, यानी फोटोग्राफी भी अच्छी खासी हो जाएगी, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। 6000 mAh की बैटरी है, 18 वाट का चार्जर है, रियर साइड पे फिंगरप्रिंट स्कैनर है और डेडिकेटेड कार्ड स्लॉट है। 10,000 में 4 GB 64 GB Realme Narzo 20 decent phone है, मेरी लिस्ट में आता है ये तीसरे नंबर पे। दूसरे नंबर की बात करते हैं, यहां पे आता है माइक्रोमैक्स का In 1, एक कंप्लीट स्मार्टफोन एग्जैक्ट 10,000 की प्राइस में, 10,000 की प्राइस में कंप्लीट स्मार्टफोन। बात करते हैं 6.67 इंच का बड़ा डिस्प्ले है, फुल HD+ का, याद रखना। उसके साथ पंच होल के साथ आता है, तो पूरी सीरीज में अकेला ऐसा फोन है जिसमें पंच होल डिस्प्ले आता है सारे स्पेसिफिकेशन के साथ, वो भी फुल HD+ का डिस्प्ले। चलिए अच्छी चीज है। इसके बाद बात करोगे तो MediaTek का G80 का चिपसेट है, 2 लाख के आसपास का परफॉर्मेंस है। इसके बाद स्टॉक एंड्रॉइड की पे आता है, यानी क्लीन एकदम, कोई भी ब्लोटवेयर नहीं। कैमरा की बात करोगे रियर साइड पे ट्रिपल कैमरा का सेटअप है, 48 + 8 + 2 मेगापिक्सल का, फ्रंट में 8 मेगापिक्सल का सेंसर दिया हुआ है। इसके बाद 5000 mAh की बैटरी है, 18 वाट का चार्जर है, टाइप सी का पोर्ट है, रियर साइड पे फिंगरप्रिंट स्कैनर है, डेडिकेटेड कार्ड स्लॉट है, 4 GB 64 GB Flipkart पे सिर्फ 10,000 में आता है। एक कंप्लीट स्पेसिफिकेशन वाला स्मार्टफोन चाहिए आपको तो इसकी तरफ आप देख सकते हो, माइक्रोमैक्स का In 1 भी सिर्फ 10,000 रुपए में। अब बात करते हैं न्यूमरो उनो यानी नंबर वन। नंबर वन पे आता है Poco M3 या कह लो Redmi 9 Power, almost same smartphone है। Redmi 9 Power की बात करोगे तो उसमें क्वाड कैमरा है, Poco M3 में आपको रैम थोड़ा सा ज्यादा मिल जाता है। बाकी सारे स्पेसिफिकेशन ऑलमोस्ट सेम है, कोई भी डिफरेंसेस नहीं है। 10,500 की प्राइस पे दोनों आते हैं, एक अमेजॉन पे एक फ्लिपकार्ट पे। Redmi 9 Power 4 GB 64 GB और Poco M3 जो है वो 6 GB 64 GB, same pricing है। स्पेसिफिकेशन भी ऑलमोस्ट सेम है। 6.5 इंच का IPS LCD का पैनल, फुल HD+ का मिलता है वाटर ड्रॉप नॉच के साथ। रियर साइड पे पॉलीकार्बोनेट है, ट्रिपल एंड क्वाड कैमरा का सेटअप है, जैसे मैंने कहा अच्छी चीज है। इसके बाद चिपसेट की बात करोगे तो इसमें आपको स्नैपड्रैगन का 662 का चिपसेट मिलता है, स्मूथ है एंड बैटरी एफिशिएंसी भी आपको अच्छी खासी करके दे देगा, कोई इश्यूज नहीं आएंगे। 662 एक अच्छा स्ट्रीमलाइन चिपसेट है। परफॉर्मेंस की बात करें तो कैमरा जाओगे तो 48 + 8 + 2 वाला Poco M3 में है और 48 + 8 + 2 + 2 वाला Redmi 9 Power में। तो Redmi 9 Power में एक सेंसर आपको ज्यादा मिल जाएगा। दोनों में 6000 mAh की बैटरी है, 18 वाट का चार्जर है, टाइप सी का पोर्ट है, Side mounted fingerprint scanner है, डेडिकेटेड कार्ड स्लॉट है, सारी चीजें आपको 10,500 की प्राइस में मिलती हैं एंड सेल में लोगे तो 10,000 के नीचे मिल जाएगा। अच्छे स्मार्टफोन्स है दोनों, मेरी लिस्ट में आते हैं नंबर 1 पे। 500 रुपये प्राइस ज्यादा है, लेकिन सेल वेल के पीरियड में अगर आप लोगे तो 10,000 तक आपको मिल जाएगा दोस्तों। ये है 5 फोन जो 10,000 की रेंज में आते हैं और मेरे हिसाब से सबसे बेस्ट हैं। इनके अलावा अगर आप देखना चाहते हो तो Realme का Narzo 30A है, Redmi 9 Prime या Poco M2 कह लो वो वाला भी है। उसके अलावा Moto का G10 Power भी इसी रेंज में आता है, तो इनकी तरफ भी देख सकते हो, ये भी अच्छे स्मार्टफोन्स है, बट मेरे हिसाब से ये सबसे बेस्ट हैं। अदरवाइज आप 1000 एक्स्ट्रा बढ़ा सकते हो तो एक Redmi Note 9 है, उसके अलावा Micromax का In Note 1 है और टेक्नो की तरफ से Tecno Pova है। ये स्मार्टफोन 11,000 के रेंज में भी अच्छे हैं, उनकी तरफ भी देख सकते हो। अदरवाइज आपका बजट अगर 10,000 के आसपास का है तो ये स्मार्टफोन अच्छे हैं। कौन सा आपको अच्छा लगा जरूर बता देना, कैसा लगा वीडियो ये भी बता देना, पसंद आया लाइक कमेंट शेयर कर देना, नहीं पसंद आया डिसलाइक करके मुझे बता देना क्यों नहीं पसंद आया। और भी बहुत सारे वीडियोस हैं, उन्हें भी चेक कर सकते हो और मुझे सपोर्ट भी कर सकते हो। सपोर्ट में कुछ खास नहीं करना है, साइड में देखो वेक्टर इमेज है, उनके ऊपर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, सपोर्ट कर सकते हो। और इंस्टाग्राम पे आ जाना यार, कोई क्वेश्चन है, कोई क्वेरी है, कुछ भी पूछना है, आ जाओ इंस्टाग्राम पे, सबको आंसर्स मिलते हैं, आपको भी मिल जाएंगे। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए के साथ, तब तक के लिए दोस्तों जय।